हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel money guru digital में। मेरा नाम है आशीष और आज के इस वीडियो में जानेंगे bitcoin की ताज़ा अपडेट के बारे में, bitcoin का सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल क्या है उसके बारे में समझेंगे। साथ ही यहाँ पे bitcoin डोमिनेंस की बात करेंगे, जिससे थोड़ा सा अल्टकॉइन की स्थिति साफ होगी, किस तरीके से अल्टकॉइन यहाँ पे परफॉर्म करने वाले हैं। और साथ ही यहाँ पे जानेंगे इथीरियम के चार्ट के बारे में। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, Quick Update होने वाली है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, जिससे ऐसे वीडियोज़ देखने को मिलते रहें। और आप हमारे Telegram Channel को भी यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। सारे सोशल मीडिया चैनल्स के लिंक आपको यहाँ से मिल जाएगी। इन्हीं ऑफिशियल लिंक के थ्रू जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिलेगी, उसके थ्रू ही जाना है। किसी स्कैमर के चैनल पे ज्वाइन नहीं करना है, अदरवाइज़ आप स्कैम के चक्कर में भी फंस सकते हैं। तो चलते हैं सीधे से बीटीसी की अपडेट देखते हैं। सबसे पहले तो देखिए, हमने आपको ये पहले बताया था कि जब मार्केट यहाँ पे क्रैश हुआ था 42,000 के अराउंड, तो हमने बोला था कि ये 200 डेली मूविंग एवरेज जो है वो होल्ड करेगा, आपको बिल्कुल बाय करके चलना चाहिए। 43,000 के आसपास में हमने भी बीटीसी ऐड किया था। उसके बाद अगर आप देखोगे तो 51,900 के आसपास में गया है। और यहाँ से अगर आप कैलकुलेट करोगे तो बीटीसी ने लगभग यहाँ पे 23% की रिकवरी ली थी। पर अभी अगर आप देखोगे दो दिनों के अंदर यहाँ पे एक करेक्शन देखने को मिला है, जो कि लगभग यहाँ पे चार साढ़े चार हज़ार डॉलर के आसपास में है। अभी भी बीटीसी देखोगे तो थोड़ा सा पैनिक सिचुएशन पे है। यहाँ पे ये वाली जो आज की कैंडल है ऊपर की ओर थोड़ा सा जा रही है, पर यहाँ पे जो सेलिंग प्रेशर है वो कहीं ना कहीं बना हुआ है। यहाँ पे दो दिन की जो आप नीचे का वॉल्यूम देखेंगे तो सेलिंग वॉल्यूम ज़्यादा दिखाई दे रहा है। आज में अगर आप देखेंगे तो बायर हैं, पर इतने भी बायर नहीं हैं, सेलर कहीं ना कहीं पुश कर रहे हैं प्राइस को नीचे ले जाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए, मेरे हिसाब से अभी अगर आप देखोगे तो जो सपोर्ट लेवल पहला बचा है वो ये है। सपोर्ट लेवल वन तो टूट चुका है 48,000 का, जो कि ब्रेक हो चुका है। यहाँ पे 46,000 का यहाँ पे नेक्स्ट सपोर्ट है, जो कि सपोर्ट टू है, और यही 200 डेली मूविंग एवरेज है। तो यहाँ पे अगर आप देखो प्रीवियस हिस्ट्री देखो, जैसे यहाँ पे था बीटीसी 52,800 के करीब था, मार्केट में क्रैश आया, एकदम से टेस्ट किया कहाँ पे, लगभग 40,000 के आसपास में, वापस से रिकवरी किया, फिर आया 200 डेली मूविंग एवरेज को टेस्ट किया और उसके बाद से देखो यहाँ पे बूम। तो वैसा ही कुछ यहाँ पे अभी सिनेरियो दिख रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 57,000 से बीटीसी गिरा लगभग 42,000 के आसपास में, ऊपर गया, रिकवरी लिया 52,000 तक, वापस से 200 डेली मूविंग एवरेज को हो सकता है यहाँ पे टेस्ट करे और इसके बाद में बूम। तो ऐसा भी हो सकता है, या फिर अगर ये 46,000 ब्रेक कर जाता है तो फिर हम नीचे की ओर आएंगे, जो कि होगा 42,000। और ये सिचुएशन थोड़ा सा यहाँ पे वरी करने वाली हो जाएगी कि आपको 46,000 का जो लेवल है वो अगर ब्रेक हो गया ना तो थोड़ा सा मार्केट रिस्की एरिया में चला जाएगा। तब तक आपको यहाँ पे पैनिक नहीं करना है, पहले ब्रेक करने दो 46,000 का लेवल, उसके बाद ही हम यहाँ पे आगे डिसाइड करेंगे कि क्या हो सकता है अपसाइड का मूव। तो यहाँ पे देखिए अभी जो सपोर्ट वन था वो रेजिस्टेंस हो जाएगा, 48,000 रेजिस्टेंस लेवल हो जाएगा, वो तो इजीली ब्रेक कर सकता है क्योंकि उसके नज़दीक है। पर उसके ऊपर देखा जाए तो मेन रेजिस्टेंस देखा जाए तो 53,000 के आसपास में है, उसके ऊपर 55,000। तो ये दोनों लेवल ब्रेक करने चाहिए तभी हम अपसाइड में ऊपर की ओर जाएंगे। अदरवाइज forty eight, forty six thousand अगर ब्रेक करते हैं तो नीचे की ओर फिर बीटीसी जाएगा जो कि 40,000 डॉलर तक भी हो सकता है। तो अभी आपको इतना पैनिक नहीं करना है, 46,000 के लेवल को ब्रेक करने के लिए वेट कर लो। देखो जिस, जिसने यहाँ पे जल्दबाजी में सेल कर दिया उसको यहाँ पे वापस से 20% ऊपर जाके बाय करना होगा कहीं ना कहीं, और वो आ, जो है सही डिसीजन नहीं है। तो यहाँ पे नेक्स्ट चलते हैं और देखते हैं बीटीसी डोमिनेंस के बारे में। देखो बीटीसी डोमिनेंस देख के क्या समझ में आ रहा है कि यहाँ पे अगर आप देखोगे पहले भी बीटीसी डोमिनेंस लगभग 40 के आसपास में टेस्ट किया था, अभी सेम वही सिचुएशन हुई, 40 टेस्ट करके और अपसाइड में जा रहा है। मतलब यहाँ पे साफ है कि बीटीसी का जो डोमिनेंस है वो बढ़ रहा है। अल्ट कॉइन यहाँ पे थोड़ा सा धीरे धीरे क्रैश होते हुए दिखेंगे। तो अल्ट कॉइन में आपको लॉन्ग की पोजीशन नहीं बनानी है, स्पॉट में चाहें तो आप डिप में एक्यूमुलेट करके चल सकते हैं। और यहाँ पे अभी बीटीसी डोमिनेंस ऊपर जा रहा है, मतलब कहीं ना कहीं लोग बीटीसी में बुलिश हैं, बीटीसी को डिप में बाय कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी अल्ट कॉइन जो है थोड़ा बहुत यहाँ पे क्रैश होते हुए दिखेंगे, पर अगर ये डोमिनेंस नीचे की ओर वापस से रिवर्सल लेती है तो वापस से अल्ट कॉइन में एक अच्छा बूम देखने को मिलेगा। और ये डोमिनेंस अगर बढ़ती है तो थोड़ा सा अल्ट कॉइन के लिए रिस्की हो जाएगा। तो 41 अभी चल रही है बीटीसी डोमिनेंस, ये अगर 42 या उसके ऊपर निकलती है तो अल्ट कॉइन में थोड़ा सा और क्रैश आ सकता है। इसलिए अल्ट कॉइन में अभी सेफ ट्रेडिंग करने का जोन है, आपको ज़्यादा ट्रेड नहीं लेना है। ज़रूरी नहीं है कि आप रेगुलर ट्रेड लें ऐसे समय पे जब मार्केट में ज़्यादा अपसाइड मूव नहीं देखने को मिल रहा है, तो थोड़ा सा अभी बचिए लॉन्ग करने से। स्पॉट में आप कर सकते हैं यहाँ पे, या आपकी कोई पोजीशन पहले से है तो उसको एवरेज करके होल्ड करके चलिए, ज़्यादा पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। इथीरियम का चार्ट यहाँ पे देखते हैं। इथीरियम में देखिए हमने आपको बोला था 3600 के पास में जब बीटीसी इस समय क्रैश हुआ था, इथीरियम भी क्रैश हुआ था, आपको यहीं पे बोला था कि ऐड कर लो। उसके बाद में आप इथीरियम में अपसाइड मूव देखो, यहाँ से लगभग जो है आपको 43,000 के आसपास में जाता हुआ दिखा है और ये होता है 22% के आसपास में। पर अभी देखोगे तो सपोर्ट वन जो है 3950 के आसपास में सपोर्ट वन है, ये वाला जो डेली का सपोर्ट है इसको टेस्ट करने आ सकता है। इसको अगर ब्रेक करेगा तो फिर हम thirty six eight hundred, thirty six eight zero के आसपास में जाएंगे, और अगर नहीं ब्रेक करता है तो इथीरियम यहीं से जो है अपसाइड मूव लेगा। रेजिस्टेंस पहला रहेगा 4380, इसके ऊपर जो है रेजिस्टेंस टू 4700 के आसपास में रहेगा। तो मैंने आपको यहाँ पे bitcoin की अपडेट दी, इथीरियम की अपडेट दी और बीटीसी डोमिनेंस की दी। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो अल्ट्स ठीक है, बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं दे रहे हैं जैसा कि पहले दे रहे थे, पर अभी देखो आपको बहुत ज़्यादा पैनिक करके नहीं चलना है। ज़्यादा पैनिक करोगे तो क्या होगा, अभी आप लॉस में सेल करोगे, बाद में पता चला हाई पे बाय करना हुआ। तो जो भी आपके पास में पोजीशंस यहाँ पे दिख रही हैं, जो भी आपने ले रखी हैं, उनमें क्या करिए, एक एवरेजिंग करके चलिए या फिर प्रॉपर स्टॉप लॉस रख लीजिए। 46,000 अगर बीटीसी सडन ड्रॉप करता है तो वापस से 5 से 10 परसेंट के आसपास में जो अल्ट कॉइन है उनमें गिरावट आपको देखने को मिलेगी। तो यही थी दोस्तों आज की अपडेट। आई होप आपको सारी अपडेट समझ में आ गई होगी। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, जिससे ऐसे वीडियोस देखने को मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.